नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध गीतकार शैलेंद्र साहब का, और आज है शैलेंद्र साहब का जन्मदिन। जी हाँ दोस्तों, तो आज हम लोग शैलेंद्र साहब के जन्मदिन स्पेशल में आज हम लोग शैलेंद्र साहब के बायोग्राफी के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। बिहार के आरा ज़िले के धूसपुर गांव के दलित परिवार से ताल्लुक़ रखने वाले शैलेंद्र साहब का असली नाम शंकर दास केसरीलाल था और उनका जन्म 30 अगस्त 1921 को Rawalpindi, जो अब Pakistan के Punjab प्रांत में है, वहां हुआ था, जहां उनके पिता Kesharilal Rao British military hospital में ठेकेदार थे। शैलेंद्र का अपने गांव से कोई खास जुड़ाव नहीं रहा, क्योंकि वे बचपन से पिता के साथ पहले Rawalpindi और फिर Mathura में रहे। उनके गांव में ज़्यादातर लोग खेतीहर मजदूर थे और पिता की बीमारी और आर्थिक तंगी के कारण पूरा परिवार Rawalpindi से Mathura आ गया, जहां शैलेंद्र के पिता के बड़े भाई रेलवे में नौकरी करते थे और Mathura में परिवार की आर्थिक समस्या इतनी बढ़ गई कि उन्हें और उनके भाइयों को बीड़ी पीने पर मजबूर होना पड़ता था ताकि उनकी भूख जो है मर जाए। इन विपरीत हालात में शैलेंद्र ने किसी तरह अपनी पढ़ाई पूरी की और अपने काव्यात्मक अनुराग को बनाए रखा। आर्थिक तंगी के बीच उन्होंने मुंबई का रुख लिया। यहाँ Matunga रेलवे के मैकेनिकल इंजीनियरिंग विभाग में अप्रेंटिस के तौर पर काम मिल गया, लेकिन वर्कशॉप के मशीनों के शोर और महानगरी की चकाचौंध के बीच भी उनके अंदर का कवि मरा नहीं और उन्हें अक्सर कागज़ कलम लिए अपने में गुमनाम अकेले बैठा देखा जाता था। काम से छूटने के बाद वे प्रगतिशील लेखक संघ के कार्यालय में अपना समय बिताते थे, जो कि Prithviraj Kapoor royal opera house के ठीक सामने हुआ करता था। हर शाम वहाँ कवि जुटते थे। यही उनका परिचय Raj Kapoor से हुआ और वे Raj Kapoor की फिल्मों के लिए गीत लिखने लगे। उनके गीत इस कदर लोकप्रिय हुए कि Raj Kapoor की चार सदस्यीय टीम में उन्होंने सदा के लिए अपना स्थान बना लिया और इस टीम में थे शंकर जयकिशन, हसरत जयपुरी साहब और शैलेंद्र साहब। जब उनके लिखे ज़्यादातर गीत लोकप्रिय हुए और उन्होंने अपने गीतों के माध्यम से समतामूलक भारतीय समाज के निर्माण के अपने सपने और अपनी मानवतावादी विचारधारा को अभिव्यक्त किया। जी आप लोगों को एक गीत याद ही होगा, आवारा हूँ या गर्दिश में हो, ये वाला जो गीत था जो काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हुआ था, जिसे मुकेश साहब ने अपनी आवाज़ दिया था। और इसके साथ ही मेरा जूता है जापानी, ये वाला गीत आप लोगों ने सुने ही होंगे, काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हुआ। इस गीत के साथ ही सब कुछ सीखा हमने जैसे कालजयी फिल्मी गीत रचने वाले इस गीतकार ने दबी कुचले लोगों की आवाज़ को बुलंद करने के लिए भी कालजयी नारा दिया। हर जोर जुलम की टक्कर में हड़ताल हमारा नारा है, ये वाला जो गीत था काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हुआ और यह नारा आज भी हर श्रमिक संघर्ष के लिए मशाल के समान है। और उन्होंने फणीश्वर नाथ रेणु की अमर कहानी मारे गए गुलफाम पर आधारित तीसरी कसम फिल्म बनाई और फिल्म की असफलता और आर्थिक तंगी ने उन्हें तोड़ दिया और वे गंभीर रूप से बीमार हो गए और आखिरकार 14 दिसंबर उन्नीस को महज छियालीस साल की आयु में, जी हाँ बहुत ही कम उम्र में इस दुनिया से अलविदा कह गए। भले ही आज सुप्रसिद्ध गीतकार Shailendra साहब आज हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उन्होंने बॉलीवुड को ऐसे ऐसे गीत दिए हैं जिन्हें हम चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। और आज है सुप्रसिद्ध गीतकार Shailendra साहब का जन्मदिन, तो हम लोग तरफ से Shailendra साहब को जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। और वे जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो आज हम लोगों ने बात की बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध गीतकार Shailendra साहब का। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।